Hello everyone, welcome back to my channel Divinity Tarot 6 where truth always exposes darkness. तो आज का जो टॉपिक है गाइस वो है आपके पर्सन की फीलिंग्स, डीप करंट फीलिंग्स क्या है आपके लिए, चाहे आप कांटेक्ट में हो या नहीं हो, ठीक है। आप कोई भी पर्सन के लिए देख रहे हो जिनके लिए डेफिनेटली आपका बहुत ज़्यादा फीलिंग्स है, आप अटैच्ड फील करते हो उनके लिए एंड बहुत टाइम से कनेक्शन है, ठीक है। आप हस्बैंड वाइफ भी हो सकते हो, ठीक है। तो कोई भी सिचुएशन के लिए ये वैलिड होगा। This will be a timeless prediction collective for all signs and it is a general prediction. Channel को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, INSTAGRAM में फॉलो करें। INSTAGRAM का जो आईडी है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे दिया हुआ रहेगा। You can also subscribe my another channel. So let's get started. आज यहाँ पे जो भी स्केचेस है ये सारे रून्स के हैं, हम्म, एंड यहाँ पे जो है सिंबल वो है 69 या ट्विन फ्लेम या कैंसर साइन का, ठीक है। बाकी सारे जो रून्स के सिंबल है प्रॉस्पेरिटी के है, ठीक है, न्यू जर्नी के है, फर्टिलिटी के है, फ्रेंडशिप के है, ठीक है। आप जानते ही हो कि मैं रून्स को भी यूज़ करती हूँ रीडिंग में, डाइसेस को भी यूज़ करती हूँ, क्यूब्स भी यूज़ करती हूँ। तो चलो यहाँ पे आपके लिए आज के लिए स्टेटमेंट है, love is a non perishable element, it's green. मतलब प्यार ऐसा चीज़ है जो कभी भी ख़राब नहीं होता, कभी भी वो सड़ता नहीं है, ठीक है, क्योंकि वो हमेशा हरा ही रहता है, ठीक है। इसलिए हार्ट चक्रा जो है वो ग्रीन से सिग्निफाई होता है, okay. All right, so let's see, let's find out. आप अपने पार्टनर के बारे में फोकस कीजिए जब इस रीडिंग को आप देख रहे हैं, ओके। तो चलिए शुरुआत कर ही लेते हैं। रीडिंग को ज़रूर क्लेम कीजिए कमेंट सेक्शन पे, और डेफिनेटली रीडिंग को जब आप क्लेम करेंगे तब आप बताना ज़रूर यूनिवर्स को कि universe thank you for everything, gratitude देना, और ऐसा ज़रूर बताना universe do the best for everyone, ठीक है। Let the souls unite with their soulmates. So universe, spirit guides and angels, please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स उनके बारे में क्या फील करते हैं, क्या सोचते हैं। इवन आपका भी फीलिंग्स हम देख लेंगे गाइस, ओके। यहाँ पे देखो एक विक्ट्री शेप आया है, अगर हम इस तरह से इसको देखें। सो ये इंसान जो है, जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है ना, हमेशा ऐसा इनका फितरत होता होगा कि हर एक चीज़ में ना ये विजय प्राप्त करेंगे, इस तरह से मेंटालिटी लेके चलते हैं। मतलब मैं जो भी करने वाला हूँ, मैं जो भी करने वाली हूँ, चाहे वो अपना करियर में हो, चाहे वो अपना लव लाइफ में हो, मैं जीत के रहूँगा, मैं जीत के रहूँगी, मैं हासिल करके रहूँगा, मैं करके रहूँगी। मतलब इनका ना जो है ना प्यार बोलो या कोई चीज़ के लिए मतलब अफेक्शन बोलो, बहुत ज़्यादा ट्रिमेंडस आप देखोगे, हेवीली लोडेड जिसको बोला जाता है। मतलब प्यार भी करेंगे बहुत ज़्यादा हद तक और नफरत भी करेंगे किसी से बहुत हद तक, ठीक है। यहाँ पे देखो ये पर्सन जो है ना मुझे इस तरह से दिख रहा है ये काफ़ी ज़्यादा, ठीक है, अपने जो करतूत इन्होंने किया है, जो भी इन्होंने किया है आपके साथ, ये उसको लेके सोच रहे हैं। कुछ लोगों के लिए आपके पर्सन अभी भी, मैं आपको ये भी बता रही हूँ, अभी भी शायद इनको गिल्टी फीलिंग नहीं हो रहा है या रियलाइजेशन इनको पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट नहीं हुआ है। देखो, कोई अगर किसी के साथ अन्याय करता है ना तो पूरी तरह से वो वाकिफ नहीं होता है उस दौरान, बाद में होता है रियलाइजेशन कि अरे मैंने तो गलत कर दिया। इवन हम अपने फ्रेंड से भी थोड़ा सा लाउड वॉइस में बात करते हैं ना, तो तब हमें रियलाइजेशन नहीं होता, बाद में होता है कि हमें करना नहीं चाहिए था, ये उसको होता है। दूसरा चीज़ जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है ना, आपके पर्सन, ठीक है, बहुत ज़्यादा शौकीन हो सकते हैं एंड एज अ अगर हम इसको दूसरा तरीके से बोले तो काफ़ी ज़्यादा अय्याशी, ठीक है, उनमें है। देखिए बहुत ज़्यादा अय्याशी ये करते हैं, ठीक है, बहुत अल्ट्रा लग्जरी लेवल में कंफर्ट, ठीक है, बहुत सारे रिलेशनशिप्स में रहना, ये इनका पहले का फितरत हो सकता है, ठीक है। लेकिन देखो सोलमेट कनेक्शन या ऐसा कनेक्शन ये होता है जो हमेशा जुड़े रहता है, चाहे जितना भी लाखों कनेक्शन हो, लेकिन फेवरेट या बेस्ट वो एक ही होगा, ठीक है, जो आप हो। यहाँ पे मुझे दिख रहा है, ये देखो यहाँ पे किसी ने पॉनीटेल बाँध के रखा है या जूड़ा बाँध के रखा है, ये एक वुमेन है और यहाँ पे एक मैन है। डिस्टेंस अभी भी है, ठीक है, इसका मुंह इस तरफ से है, इसका मुंह इस तरफ से है, मतलब बहुत सारे लोग इस ग्रुप में ऐसे हैं जो प्यार तो नहीं कर रहे हैं, मतलब प्यार में बोलूँ बातचीत तो नहीं हो रहा है, लेकिन प्यार बहुत ढेर सारा है, क्योंकि देखो दो हार्ट यहाँ पे पैरेलल आया है। जब मैं आपको ये दिखाने की कोशिश कर रही थी तब ऑटोमेटिकली यहाँ पे टू हार्ट्स आए। So hearts are joint but बात नहीं हो रहा है, ठीक है, या मनमुटाव बहुत ज़्यादा चल रहे हैं या कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है या कहीं ना कहीं पे मिसअंडरस्टैंडिंग है, ईगो क्लैशेस काफ़ी ज़्यादा है, बात करते ही ऑपोजिट साइड से कुछ ऑपोजिट स्टेटमेंट आ जाता है। चाहे आप इनके बात नहीं मानते हो या वो आपके बात ज़्यादा से ज़्यादा नहीं मानते हैं, और इसको लेके ज़्यादा से ज़्यादा फाइट हुआ है पहले भी और अभी भी आप करने जा रहे हो तभी भी हो सकता है, ठीक है। सो आर्गुमेंट्स बहुत ज़्यादा होते हैं क्योंकि ये इंसान जो है अपना पॉइंट ऑफ व्यू हमेशा ही पहले रख देते हैं, ये कुछ और तरीके से या नज़रिए से देखते हैं जो नज़रिए से शायद आप नहीं देखते हो, ऐसा हो सकता है, ठीक है।
आपके पर्सन वृषभ, कन्या, मकर राशि हो सकते हैं, मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ठीक है। दूसरा चीज़ है, ये इंसान जो है ना, यहाँ पे पता नहीं यहाँ पे क्यों ऐसा बार बार विक्ट्री सिंबल आ रहा है, ठीक है, वी, तो यहाँ पे चांसेस बन रहे हैं, ठीक है, कि इस तरह का चांसेस बन रहे हैं कि यहाँ पे आप दोनों का मिलन जो है बहुत जल्द होने वाला है। Because everywhere I am finding out V V V V V, या आपके पर्सन के इनिशियल्स में से वी या आपके में से वी हो सकता है, ठीक है। दूसरा चीज़ जो मुझे यहाँ पे दिख रहा है, ये इंसान जो है इनको ऐसा रिलैक्स्ड ज़िंदगी चाहिए, ठीक है, कोई टेंशन भरी ज़िंदगी इनको नहीं चाहिए। तो इनको ऐसा लगता होगा कुछ लोगों के लिए कि अगर ये रिलेशनशिप के, ठीक है, बंधन में बांध जाए तो इनको शायद आपके लिए एडिशनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेना पड़ेगा या कहीं ना कहीं पे आपको लेके साथ चलना इनके लिए इसलिए पॉसिबल नहीं होता है क्योंकि इन्होंने ऐसी ज़िंदगी शायद एक्सपेक्ट नहीं किया है। ये हमेशा इंडिपेंडेंट रहने की कोशिश किए है, लेकिन आपके साथ मिलन होने के बाद या आपके साथ मुलाकात होने के बाद जब आप कमिटमेंट मांगे तब इनको थोड़ा सा प्रॉब्लम हुआ, शायद ये आपको बता नहीं पाए या समझा नहीं पाए, या ये आपको बोले थे कि ओपन एंड कैजुअल रिलेशनशिप में जाना, फिर आप भी एग्री हो गए थे, लेकिन ये रिलेशनशिप कब प्यार में बदल गया ये आपको भी पता नहीं हो, उनको भी पता नहीं। It's like the death card यहाँ पे जो आ रहा है, इट्स लाइक अ सिचुएशन जो कुछ लोगों के लिए अभी और एग्जिस्ट ही नहीं करते। ये रिलेशनशिप शायद अभी है ही नहीं, लेकिन फिर भी आप इस रीडिंग को देख रहे हो और इनकी मन की हालत आप जानने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है। तो ये इंसान भी बहुत ज़्यादा दर्द में है, ठीक है। भले ही इस इंसान की जो स्वभाव है वो कुछ भी हो सकता है, लेकिन ये इंसान का लाइफ में ऐसा कुछ हुआ है ज़रूर कि जो एंड हो चुका है। Maybe third party relationship, maybe इनके करियर में ट्रबल्स चल रहे हैं, मे बी इनके जो पहले जो हैबिट से एटीट्यूड हुआ करता था, ये लाइफस्टाइल इन्होंने बदल दिया है। मतलब देयर इज़ एन एंड, मतलब अगर आप इनके बारे में पता करो तो आपको पता चलेगा कि there was an end to something. Maybe इनके बिजनेस बहुत ज़्यादा लॉस हो चुके हैं या इन्होंने फाइनेंशियली ये बहुत ज़्यादा डेप्ट में है, ये कैसे लोन को चुका है ऐसा सोच रहे हैं। So there was an ending to their life, okay. यहाँ पे एक बहुत बड़ा लाउंजर या चेयर इस तरह का आ रहा है। सो, ये इंसान जिस तरह से मैंने आपको बताया, मे बी वो जिस पोजीशन पे थे पहले, जहाँ पे भी जॉब या डेजिग्नेशन उनका पोजीशन हुआ करता था, अभी वो नहीं है। तो करियर वाइज इनके दिमाग में बहुत प्रॉब्लम्स चल रहे हैं कि कैसे इस चीज़ को रेक्टिफाई किया जाए। अगर हम इस शेप को इस तरह से देखें, ये गिलोरी का शेप यहाँ पे ले रहा है स्क्विरल, तो स्क्विरल बहुत ज़्यादा क्यूट होते हैं, राइट। और ये रिलेशनशिप आप दोनों का जो था या अभी भी हो सकता है, बहुत ज़्यादा क्यूट, लविंग, बहुत ज़्यादा इनोसेंट, मासूम, लेकिन ये इंसान ना सब कुछ बदल दिए हैं।
ठीक है, दूसरा चीज़ हम देख लेते हैं इनका फ्यूचर प्लान्स क्या है। और भी मुझे यहाँ पे एक औरत यहाँ पे नज़र में आ रही है, मैं भी इनके मम्मी हो सकता है इनको बहुत ज़्यादा मतलब जो है, देखो देखो बच्चा तो अपना मॉम का ही सुनेगा ना, चाहे वो कोई भी एज का हो। तो हो सकता है उनके मॉम जो है बै बै मतलब यहाँ पे देखो ब्ला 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 इनको बोलते गए, ठीक है, और ये सुनते गए। ये सारे वर्ड्स हैं जो इनके मुंह से निकल रहे हैं और ये सुनते गए। ये जो बच्चा है ये सुनता गया, तो बच्चा तो अपना मॉम का ही सुनेगा ना, चाहे वो कितना भी एज का हो, ठीक है। आपके पर्सन एरीज हो सकते हैं, मेष राशि हो सकते हैं, ठीक है। हम्म, दूसरा चीज़ है यहाँ पे देखो, ये इंसान यहाँ पे एक लियो का भी सिंबल आ रहा है, सिंह राशि भी हो सकते हैं। आप जब इस रीडिंग को देख रहे होंगे ना, maybe it will be around eleven o'clock हो सकता है, या सिक्स ओ क्लॉक, या हो सकता है नाइन ओ क्लॉक, इस दौरान हो सकता है। आज फिर से यहाँ पे बहुत सारे एनिमल्स यहाँ पे आ रहे हैं। इसका मतलब क्या है आपको पता है? एनिमल स्पिरिट भी आपको काफ़ी ज़्यादा गाइड करने की कोशिश कर रहे हैं, उनको सुनने की कोशिश करें, क्योंकि एनिमल स्पिरिट ऐसा है जो काफ़ी ज़्यादा होली माना जाता है, पवित्र माना जाता है, और उनका अगर सिग्नल्स आप समझने की कोशिश करो तो बहुत ज़्यादा फ़ायदा होता है आपके लाइफ में, ठीक है। Because animal spirit is the purest form of spirits, ठीक है। सो प्लीज़ do understand, अगर कोई भी एनिमल, कोई भी बर्ड आपके वहाँ पे आसपास है, वो क्यों आया वहाँ पे पर्टिकुलर टाइम पे, वो क्यों आया है, उसको आपको समझना है। एक बार ऐसा हुआ था मेरे घर में, ठीक है, कि अचानक अराउंड बारह बजे कहीं ना कहीं से कोई भी, यहाँ पे देखो मेरा जो सोसाइटी है ऊपर से एकदम, मतलब जिस जगह पे है एकदम सेंट्रल पॉइंट ऑफ कोलकाता, वहाँ पे बर्ड्स कम ही यहाँ पे दिखते हैं। लेकिन अचानक क्या हुआ ना, एक बर्ड आके ठीक मेरे ही अपार्टमेंट के वहाँ पे कहाँ कहाँ करते करते चला गया। उसके बाद मैंने सुना कि मेरे रिलेटिव में से कोई बहुत ज़्यादा, मतलब ऐसा हुआ है कि थोड़ा सा वो उनका वो बीमार हो गए इस तरह से। फिर एक दिन ऐसा भी हुआ था कि एक बर्ड आया और बहुत ज़्यादा स्वीट था, चुपचाप बैठी थी, तो कुछ खुशखबरी भी मुझे मिला है, ठीक है। अपने फैमिली में ऐसे कोई हो सकता है कि आपको मतलब कुछ ना कुछ सिंबल्स मिल ही जाते हैं एनिमल स्पिरिट से, ठीक है। All right, so try to understand them, okay. यहाँ पे एक देखो, इस तरह से देखो, ये इंसान जो है, अगर हम इसको एक पार्किंग मतलब पार्क अगर हम समझे, और अगर ये एक मतलब बैठने का जगह है, आप देखो कहाँ बैठ रहे हो और ये इंसान कहाँ बैठ रहे हैं, मतलब आप दोनों में क्या होता है ना, बातचीत होते रहता है, फिर कुछ ना कुछ इश्यूज आ जाते हैं, फिर आप लोग ऑन एंड ऑफ हो जाते हैं, ठीक है। बट ये इंसान जब सोते हैं ना, बहुत ज़्यादा आपके बारे में याद करते हैं, यहाँ पे कोई कैरेट या मूली के सब्ज़ी मतलब ग्राउंड रूट वेजिटेबल्स बहुत ज़्यादा खाते हो या कुछ बना रहे हो उससे related I do find like that ground या रूट वेजिटेबल्स ठीक है, ये कैरेट हो सक हो सकता है या हॉर्स रेडिश हो सकता है, ठीक है, कोई मूली या कैरेट इस तरह का हो सकता है, प्याज भी हो सकता है अंडरग्राउंड वेजिटेबल्स कुछ बना रहे हो या हो सकता है कि इनके घर में हो या आपके घर में हो, आपका एक हॉबी हो सकता है gardening it's like that okay यहाँ पे एक्वेरियस जेमिनाई लीब्रा कुंभ मिथुन तुला राशि भी है। यहाँ पे एक बच्चा भी दिखाई दे रहा है मे बी आपके पर्सन शायद आपसे छुपाए हैं कि इनका कोई ऐसा बच्चा होगा कोई रिलेशनशिप में से या उनका जो एक्स वाइफ है एक्स वाइफ था या एक्स हस्बैंड था, उससे उनका कोई बच्चा है, ये चीज़ शायद आपको छुपाया होगा, लेकिन आपको पता चला है, ठीक है। लेकिन प्यार तो ये बहुत ज़्यादा आपको करते हैं, चाहे इनके स्वभाव मतलब कुछ भी क्यों ना हो, ठीक है। I do feel like that यहाँ पे देखो, ये यहाँ पे एक मैन है जो हैट पहन के बैठा है, ठीक है, और दूसरा है यहाँ पे भी एक वुमेन है और यहाँ पे कुछ मस्कुलर मैन है। I do find that your person is a trainer या हो सकता है ये ऐसी पोजीशन पे है कि लोगों को बहुत ज़्यादा कमांड करते हैं और ये चीज़ आप दोनों का रिलेशनशिप को ना बहुत ज़्यादा इफेक्ट किया, क्योंकि उनके जो डोमिनेंसी है, उनका जो एक डोमिनेंट एटीट्यूड है और बिहेवियर है, इस रिलेशनशिप को ख़राब कर डाला, ठीक है। बट ये आपके साथ मैं आपको बताती हूँ the finest things of life ये एंजॉय करना चाहते हैं आपके साथ, ठीक है। So don't worry future का क्या सोच रहे हैं इंसान? देखो फ्यूचर में मुझे इस तरह से दिखाई दे रहा है you will talk to each other अगर आप बातचीत नहीं भी कर रहे हो, आप कन्वर्सेशन करोगे डेफिनेटली बातचीत करोगे और हल डेफिनेटली निकल के आएगा। ऐसा नहीं है कि नहीं, वो वाला गाना है, ये दिल मिल रहे हैं मगर चुपके चुपके। ये देखो, चुपके चुपके दिल तो ज़रूर मिल रहे हैं और मैंने आपको दिखा भी दिया था that two hearts are connected to each other ये हो ही नहीं सकता कि मतलब आप लोग बिछड़ जाए। ठीक है, अभी हम देख लेते हैं with the cards. So universe spirit guides and angels please guide me in the right direction कि मेरे जो व्यूअर्स हैं उनके ज़िंदगी में ऐसा क्या होने वाला है।
एंड उनके पार्टनर्स उनके लिए फ्यूचर प्लान्स क्या रखे हैं। So let me see, let me find out. देखो अयाशी बोला था, यहाँ पे अयाशी है, नाइन ऑफ कप्स। ये इंसान देखो चाहे जो भी हो इनका फितरत आपके साथ, ठीक है, वो अपना जो फ्यूचर है वो उसको एंजॉय करना चाहते हैं। देखो बर्डन अभी भी उनके रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अभी भी इनके सर पे है, इसलिए शायद वो कुछ स्टेप नहीं ले पाते हैं। Cancer, Pisces, Scorpio, Aries, Leo, Sagittarius. देखो टू ऑफ वैंड्स, ये हो सकता है कि ओवरसीज कनेक्शन हो, बहुत लॉन्ग डिस्टेंस हो, आप दूसरा लोकेशन पे है, ये इंसान दूसरा लोकेशन पे है, ठीक है। लेकिन ये इंसान देखो ईगल जो है ना, ये ऊंचाई से दिख रहा है, मतलब क्या है ना, ये, ये जो रिलेशनशिप है ना, ये दूसरा लेवल से इसको जज कर रहे हैं। इनोसेंस, ये मानते हैं कि आप बहुत ज़्यादा मासूम हो, ठीक है। तो आपको छोड़ के ये कहाँ जाने वाले गाइस? देखो थ्री ऑफ स्वर्ड्स, इन्होंने जिस तरह से आपको रुलाया ना, उस तरह से ये भी रोए हैं, ये भी हार्ड हुए हैं, ठीक है। देखो क्वीन ऑफ पेंटाकल्स, डेफिनेटली ये अपने करियर के ऊपर फोकस तो कर रहे हैं, लेकिन एक सॉलिड स्टेबिलिटी, देखो एक न्यू बिगिनिंग आपके साथ ये ज़रूर चाहते हैं, ठीक है। So this is where I am ending the reading guys. I hope you like it, and if you like please do share, subscribe and do comment in the comment section. Till then take care of yourself and keep watching Divinity Tarot 6, where truth always exposes darkness and will expose darkness. Thank you guys and love you a lot. Take care of yourself.